हेलो बच्चों स्टार्ट करते हैं चाप्टर नाइन मिसलीनियस एक्सरसाइज कोशन नमबर नाइन फाइंड दा पर्टिकुलर सिलूशन अब दा गिवन डिफरेंशिल एक्वेशन गिवन दाट य इस इकल टू बच्चे यह आपको एक्वेशन दी गई है तो चलिए को पर्टिकुलर सिलूशन फाइंड करना है फिर्स्ट आफ आफ आल वान प्लस एकी पार टू एक्स डी वाई इस इकल टू यह टाम इस साइड लेके आएंगे माइनस वान प्लस वाई स्केर एकी पार एक्स डी एक्स ठीक है फिर आप वैरिवर सेपरेबल मैथर लगने वा यहां पर तब डी वाई डी एक्स यहां पर है तो यह वाई वाला फंक्चन इस साइड आ जाएगा डी वाई है वान प्लस वाई स्केर इस साइड आ जाएगा ठीक है ओके बीटा चलिए और यह है माइनस इस साइड एक्स डी एक्स अपान बान प्लस एकी पार टू एक्स इ यहां पे आप i1 ले लिए ठीक है i1 इसको इंटीडेट कर रहें आप बच्चे यहां पे दिखिए अगर हम i1 में e की पार x dx वान प्लस e square x ठीक है यहां पे हम अगर पुट करें e की पार x t आ जाएगा ठीक है ओके अब बच्चे यहां पे हमारे पास e की पार x हमने पुट कर लिए t, अगर e की पार 2x है तो क्या हो जाएगा वो t square, कैसे, क्योंकि हमारे पास अगर हम इसी की पार ले लें, तो वो 2 हो जाएगा न, multiply साथ में, यह आ गया t square, ठीक है, तो यह आ जाएगा हमारे पास, इसको integrate कर देंगे, sorry, derivative ले लेंगे इसका, तो यह आ जाएगा dt, पुट करेंगे इसमें dt upon 1 plus t square, again क्या बन गया आपके पास, tan inverse t, t की value क्या है आपके पास, ex, ex यह आ जाएगा, ठीक है, यह पुट करेंगे आप, तो यह आ जाएगा, यहाँ पे हमारे पास, tan inverse y is equal to minus, tan inverse ex plus c ले लेंगे, अभी यह दर आ जाएगा, tan inverse y plus, tan inverse e की पार x is equal to c, अब आपको particular solution देना, इसको first equation ले लेंगे, value put करेंगे, when y is equal to 1, x is equal to 0, y 1 रखेंगे यहाँ पे, tan inverse 1 plus tan inverse e की पार 0, तो वो भी 1 हो जाएगा, अब tan inverse 1 आपको पता है कब होता है, sorry tan 1 कब होता है, pi by 4 पे, अब अच्छे tan tan cancel हो जाएगा आपका, यहाँ पे भी tan आएगा, pi by 4, ठीक है, tan tan cancel, pi by 4, pi by 4 क्या हो जाएगा, 2 pi by 4, 2 pi by 4 क्या हो जाएगा, pi by 2, ठीक है, मतलब यहाँ पे c है, sorry, c की value आगी, put करेंगे, first equation में, tan inverse y plus tan inverse e की पार x is equal to, हमारे पास आगया, pi by 2, I think यही आपका answer है, ठीक है, note कर लेंगे आप इसको, तो प्लीज अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब माई YouTube चैनल, थैंक यू,